Hello everyone, myself Shivaani from Pinnacle Vastu Barnala. हर घर में कोई ना कोई paintings ज़रूर लगी हुई होती हैं। paintings एक प्रतीक का काम करती हैं। घर की जिस भी वॉल पर पेंटिंग लगी हुई होगी वो उस डायरेक्शन को संकेत करती हैं कि हमें इस डायरेक्शन से क्या चाहिए। घर में कभी भी नकारात्मक ऊर्जा वाली paintings नहीं लगानी चाहिए, जैसे लड़ाई झगड़े वाली, नटराज मूर्ति की, या जिसमें अग्नि प्रज्वलित हो रही हो। तो चलिए आज हम इसी बारे में बात करते हैं कि कौन सी पेंटिंग किस डायरेक्शन में लगाने से हम अपने जीवन में अच्छी ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी को प्राप्त कर सकते हैं। फर्स्ट, ग्रीनरी। ग्रीनरी की सीनरी हमें नॉर्थ के डायरेक्शन में लगानी चाहिए। ग्रीनरी ग्रोथ को दर्शाती है। अगर नॉर्थ के डायरेक्शन में हम ग्रीनरी की सीनरी लगाते हैं तो उससे हमें बिग अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। बिग अपॉर्चुनिटी मिलने से हम अपने बिजनेस को अच्छी ग्रोथ दे सकते हैं। सेकंड, बुद्धा। बुद्धा जी की मेडिटेशन पोजीशन वाली पेंटिंग हमें नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में लगानी चाहिए। अगर इस डायरेक्शन में बुद्धा जी की मेडिटेशन पोजीशन वाली पेंटिंग है तो हमारे माइंड में जो भी आइडियाज़ आएंगे उनमें बड़ी क्लैरिटी होगी। एंड सेकेंडली, बुद्धा जी की मेडिटेशन वाली पेंटिंग शांति को भी दर्शाती है, जिससे हमारे घर में शांति का माहौल बना रहता है। थर्ड, वाटरफॉल। वाटरफॉल से मतलब बहते हुए पानी का झरना। वाटरफॉल की paintings भी हमें नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन में लगानी चाहिए। नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में वाटरफॉल की पेंटिंग लगाने से हमें न्यू आइडियाज़ एंड इनसाइट मिलती है। फोर्थ, सन। सन की पेंटिंग हमें ईस्ट के डायरेक्शन में लगानी चाहिए। ईस्ट के डायरेक्शन में सन की पेंटिंग लगाने से हमें सोसाइटी में बड़ा अच्छा नाम मिलता है और हमारा पोजीशन, बिजनेस भी बड़ी टॉप पोजीशन पर पहुंच सकता है। Fifth, big mountain. Big mountains की सीनरी हमें वेस्ट के डायरेक्शन में लगानी चाहिए। अगर वेस्ट में हम बिग माउंटेन्स की सीनरी लगाते हैं तो हमें अपने बिजनेस में बड़े अच्छी बिग ग्रोथ मिलेगी और हमें जो ऑर्डर्स मिलते हैं वो भी बल्क में मिलने शुरू हो जाते हैं। Fifth, running horses. White running horses. White running horses की पेंटिंग हमें नॉर्थ वेस्ट के डायरेक्शन में लगानी चाहिए। रनिंग हॉर्सेस स्पीड्स को भी, स्पीड को भी दर्शाते हैं। हमें अपने बिजनेस में बहुत सपोर्ट की ज़रूरत होती है, जैसे banking support, customer support, staff support, client support.
नेक्स्ट, चर्निंग। चर्निंग की कोई भी पेंटिंग हो तो उसे हमें ईस्ट साउथ ईस्ट की डायरेक्शन में लगानी चाहिए। चर्निंग से मतलब किसी चीज़ का मंथन होना। हमारे दिमाग में जो भी आइडियाज़ आते हैं, अगर हम उसका अच्छी तरह से मंथन होगा तो हम एक बड़े अच्छे फाइनल कंक्लूजन पर पहुंच सकते हैं। जो हमारा फाइनल डिसीजन होगा वो बड़ा अच्छा होगा, जिससे हमारे बिजनेस को बड़ी अच्छी ग्रोथ मिलेगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अब हम नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक पे बात करेंगे।